हेलो दोस्तों, आज अगेन SOUTH INDIAN BANK से रिलेटेड बातें करेंगे। SOUTH INDIAN BANK की बात करें तो काफ़ी बार हमने यहाँ पर वीडियो बनाई है, ओके, और वीडियो में बार बार आपको यहाँ पर बताया भी है कि शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा, और जब जब वीडियो बनाई है तब तक यहाँ पर शेयर भागता हुआ नजर आया। तीन वीक पहले भी वीडियो बनाई थी, सोलह रुपए पे शेयर था। अभी यहाँ पर देखोगे तो इसने लगभग अठारह उन्नीस रुपए का यहाँ पर लेवल इसने क्रॉस किया था, ठीक है, उन्नीस तक गया था। तो यहाँ पर कितने लगभग लगभग पंद्रह बीस परसेंट के रिटर्न यहाँ बन गए, ठीक है। इसके अलावा ऐसा नहीं है कि पहली बार ही वीडियो बनाई गई है, इससे पहले पाँच महीने पहले वीडियो, यहाँ पर देखिए सात महीने पहले वीडियो बनाई गई थी। पैंतीस रुपए का उस टाइम भी TARGET दिया गया था और उस टाइम शेयर कितना था, उस टाइम शेयर की अगर मैं बात करूं तो उस टाइम शेयर चल रहा था केवल नौ रुपए आठ रुपए के आसपास, ठीक है। तो नौ रुपए से देखिए यहाँ पर चौबीस रुपए पे गया था, तो पैसे यहाँ पर कुछ दिनों में डबल भी होते हुए नजर आए थे। इन वीडियो को लास्ट में मैं लगा दूंगा, तो जाके एक बार देखिएगा, तो चीजें अपने आप ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगी। अब SOUTH INDIAN BANK से रिलेटेड दोबारा वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको चीजें और समझ में आए, क्योंकि क्या हो रहा है कि चीजें एक ही जगह पर या तो कंसोलिडेट कर रही है या थोड़ा थोड़ा नीचे आती हुई दिखाई दे रही है। तो क्या बेच देना चाहिए, बाई करना चाहिए, सेल करना चाहिए, एवरेज करना चाहिए, एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, वो यहाँ पर मैं अपना व्यू आपको दूंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, ताकि इस तरीके के वीडियो मिलता रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करे, चीजों को सीखे। जितना सीखोगे उतना निखरोगे, और निखरोगे तो पैसा एक ना एक दिन यहाँ पर आपके पीछे आता हुआ दिखाई देगा, और फिर उसी वही दिन को आप कहोगे कि एक दिन में किस्मत चेंज हो गई, ठीक है। एज वेल एज यहाँ पर देखिए double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven नंबरों पे कॉन्टैक्ट करें, ओके, कोर्स को करें, सीखे, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीजें होती है जो हम यहाँ पर खुल के नहीं बता पाते, बट यहाँ पर आपको खुल के चीजें technical research, fundamental, basic, advance level का सब कुछ यहाँ पर सिखाया जाएगा, और यहाँ पर बताया जाएगा कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से स्टॉक्स परफॉर्म करते हैं, कौन से स्टॉक्स यहाँ पर गिरते हुए नजर आते हैं। सत्रह हजार पाँच सौ का सबसे सस्ता कोर्स, जो कि यहाँ पर लोग डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए में बेवकूफ बनाते हैं, यहाँ पर केवल सत्रह हजार पाँच सौ में सिखाया जा रहा है। थ्री मंथ्स की प्रैक्टिकल लर्निंग, स्टॉक मार्केट की जो पूरी स्ट्रेटेजी मैं यूज करता हूँ, ऑनलाइन नोट्स, जिसकी वजह से आपने देखा भी है कि शेयर भागते हुए नजर आते हैं, वो आपको यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। WhatsApp group का हिस्सा बन सकते हैं बारह सौ रुपये पर मंथ पे करके, ओके, और अच्छा खासा आपका यहाँ पर शेयर भागता हुआ नजर आ सकता है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन देते नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी आपको करनी हमेशा ही पड़ेगी, और यहाँ पर बस सीख लोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बाकी अगर किसी को हमारे साथ काम करना है, इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करें, बट पोर्टफोलियो उसके लिए थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, दो लाख से अबव, तो यहाँ पर आप हमारे साथ मिलकर काम कर सकते हैं। आइए SOUTH INDIAN BANK की तरफ बढ़ते हैं। SOUTH INDIAN BANK यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो बैंक है तो वही रिटेल का बिजनेस होगा, लोन से रिलेटेड बिजनेस होगा, ठीक है, कार्ड से रिलेटेड बिजनेस होगा, फॉरेन एक्सचेंज से रिलेटेड बिजनेस होगा, एज वेल एज बॉन्ड्स वगैरह जो भी होते हैं वो सब चीज़ों से रिलेटेड बैंक का बिजनेस होता है, तो वही बिजनेस है। स्मॉल कैप शेयर है, सैंतीस सौ छप्पन करोड़ रुपए का मार्केट कैप, चार के PE पे शेयर मिल रहा है, चार के PE पे शेयर मिल रहा है तो मतलब यहाँ पर सस्ता शेयर है। तेरह का इंडस्ट्री का PE है। ओके, डेट हमें देखना नहीं है क्योंकि फाइनेंशियल्स और एन बी एफ सी में डेट देखते नहीं है क्योंकि काम ही उनका डेट का है, कोई प्लेजिंग है नहीं। और इक्कीस सौ रुपए का यहाँ पर फिफ्टी टू वीक हाई है, अट्ठाईस की बुक वैल्यू है, अठारह से अट्ठाईस पे गया तो आपके पैसे कितने हो गए, मोर देन फिफ्टी परसेंट के रिटर्न तो आपके यहाँ पर हो गए। इंट्रेंसिक वैल्यू थर्टी नाइन की है, यहाँ से यहाँ तक गया तो आपके पैसे मोर देन डबल हो गए। ठीक है, तो डबल और यहाँ पर फिफ्टी परसेंट के रिटर्न तो आपको बन गए, तो आपको यहाँ पर टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है। ठीक है, शेयर यहाँ पर नीचे आ सकता है बट यहाँ पर ऊपर जाएगा, ये सीधे एम यहाँ पर पता चल गई है। इसके अलावा इनकी एक वेबसाइट पर भी विजिट कर लीजिए तो आपको यहाँ पर सब चीज़ पता चल जाएगी। ठीक है, कंपनी किस तरीके का कहाँ पर क्या क्या काम करती हुई नजर आ रही है, तो एक बार पढ़ लीजिए, अच्छा ही रहेगा आपके लिए। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो कभी ये शेयर कितने रुपए पे हुआ करता था, कभी ये शेयर चौंतीस पैंतीस रुपए के आसपास हुआ करता था, वही इसका हाई है जो कि यहाँ पर नजर आता है कि इसका हाई को यहाँ पर ये टच करेगा, तोड़ेगा, इसे जरूर तोड़ेगा। रिवेन्यू की बात करें तो रिवेन्यू यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी का हाईएस्ट एवर रिवेन्यू आया है उन्नीस सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का, नाइनटीन सेवेंटी थ्री करोड़ रुपीस का। ओके, और यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल प्रॉफिट एक सौ सतहत्तर परसेंट का यहाँ पर करोड़ रुपीस का फाइनेंशियल प्रॉफिट है। मार्जिन देखिए नाइन परसेंट का। बड़े बड़े बैंक का अगर मैं आपको दिखा दूं ना, ठीक है, एच डी एफ सी यहाँ देखिए, तो आपको यहाँ पर क्या दिखाई देगा कि यहाँ पर एच डी एफ सी को छोड़ते हैं, और भी बैंक है यहाँ पर, ठीक है, एच डी एफ सी का तो ठीक है, but I C I C I bank का यहाँ पर एक बार देखते हैं तो देखिए नेगेटिव फाइनेंशियल मार्जिन, ठीक है, बट यहाँ पर SOUTH INDIAN BANK क्या दिखा रहा है, पॉजिटिव, छोटा सा बैंक, ठीक है, पॉजिटिविटी यहाँ पर शो कर रहा है। तो जब वो पॉजिटिव यहाँ पर दिखा रहा है, ईयरली क्वार्टरली बेस पे यहाँ पर सबसे अच्छी नजर आ रही है। यहाँ पर कंपनी के gross N P As as well as net N P As यहाँ पर ईयरली बेसिस पे कम होते हुए नजर आ रहे हैं, क्वार्टरली बेसिस पे कम होते हुए नजर आ रहे हैं। नेट प्रॉफिट कंपनी का हाईएस्ट एवर पिछले बारह क्वार्टर का आता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, जब यहाँ पर सब चीज अच्छी नजर आती है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या नजर आ रहा है, तो यहाँ पर नजर आ रहा है पॉजिटिविटी। इसके अलावा यहाँ पर हम बात करें रिवेन्यू, यहाँ पर ये ये कंपनी का ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस देखिए, हाईएस्ट एवर कंपनी के नंबर्स आ रहे हैं, नेट प्रॉफिट हाईएस्ट एवर आता हुआ दिखाई दे रहा है। जब सब चीज हाईएस्ट एवर है तो शेयर प्राइस को हाईएस्ट एवर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, तो वही डबल के रिटर्न यहाँ पर हो गए। रिजर्व्स की बात करें कंपनी का यहाँ पर ये अपडेट नहीं हुआ है, बट रिजर्व्स भी अच्छे खासे है, बोरोइंग को हमें यहाँ पर कैलकुलेट नहीं करना। ओके, इन्वेस्टमेंट भी है, कैश भी है, सब चीज है। और यहाँ पर हम बात करें और चीजों की तो एफ I की होल्डिंग देखिए, एफ I की होल्डिंग देखोगे तो एफ I यहाँ पर हिस्सेदारी लगातार बढ़ाई है, सात से सीधे फोर्टीन और फिफ्टीन परसेंट कर दिए, तो मतलब क्या है यहाँ पर एफ I यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी डबल कर दी है। डी I S की बात करें, डी I S ने थोड़ी सी हिस्सेदारी अपनी कम करी है, पब्लिक में यहाँ पर सतहत्तर परसेंट की होल्डिंग है। बट यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये यूसुफ अली, यहाँ पर ये जो पर्सन है इन्होंने four point three two percent के शेयर ले रखी है। ठीक है, शेयर में और रिटेलर भरे हुए हैं, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है, शेयर अच्छा नजर आता है। कुछ शेयर होते हैं जहां पर मैं खुद ही कह देता हूं कि देखिए यहाँ पर जब पब्लिक की होल्डिंग बढ़ने लग जाए, ठीक है, सुना होगा मेरे मुंह से काफी बार, पब्लिक की होल्डिंग बढ़ने लग जाए तो मतलब समझिए कि यहाँ पर शेयर में कुछ ना कुछ गड़बड़ी है, ठीक है। बट यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं, पब्लिक की होल्डिंग पहली बात तो यहाँ यहाँ से बढ़नी शुरू हुई है, यहाँ से तो कमी हुई है, बट यहाँ पर एफ I S भी हिस्सेदारी खरीद रहे हैं, डी I S भी खरीद रहे हैं, और ये यहाँ पर जिस तरीके की पॉजिटिव इनकी बैलेंस शीट है वो चीजें बताती है कि शेयर प्राइस यहाँ पर भागता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, बट उससे पहले रिक्वेस्ट करता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा और के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, लाइक कमेंट शेयर करिए और इन नंबरों को सेव करके यहाँ पर कोर्स की डिटेल्स ले लीजिए ताकि यहाँ पर चीज़ें आपको समझ में आए। अब देखिए शेयर यहाँ पर लगभग लगभग यहाँ पर इसने दो हज़ार अठारह के लेवल को इसने क्रॉस किया है। सबसे पहले बात तो ब्रेकआउट के ऊपर चल रहा है, ठीक है, तो ये पॉजिटिव चीज़ है। यहाँ पर कंसोलिडेशन हो रहा है, it's okay, ठीक है, कंसोलिडेशन हो रहा है, अब काफी बेहतरीन चीज़ है। हो सकता है कि चीज़ें थोड़ी सी और नीचे आए, और नीचे आती है तो बाय ऑन डिप्स की रणनीति अपनाइएगा, ओके, और यहाँ पर रखिएगा, ठीक है। और जैसे ही ये शेयर दोबारा यहाँ पर चलना शुरू करेगा ऊपर, सबसे पहले इस लेवल को तोड़ेगा उन्नीस रुपए के, तो सबसे पहले तो ये इक्कीस बाईस रुपए का जो इसका लेवल है ना वो तोड़ता हुआ नजर आएगा। दूसरे लेवल की बात करूं तो दूसरा लेवल सीधे इसका ऑल टाइम हाई है तैंतीस रुपए के आसपास, जो इसका इंट्रिंसिक वैल्यू है थर्टी नाइन, वहां तक भी जाएगा। तो ये TARGET है, देखिए पहला TARGET ये, दूसरा TARGET ये, ये TARGET मैंने ऑलरेडी बना के बहुत पहले यहाँ पर बताया भी था, और दोबारा शेयर उसी दिशा में चलता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर देखिए निफ्टी बैंक अगर मैं निकालता हूँ तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि निफ्टी बैंक कहाँ पर चल रहा है। निफ्टी बैंक टॉप पर चल रहा है। जब निफ्टी बैंक टॉप पर चल रहा है, ठीक है, और यहाँ पर जब उसके जो शेयर्स है, ये तो शायद नहीं होगा निफ्टी फिफ्टी का पार्ट, निफ्टी बैंक निफ्टी बैंक का पार्ट यहाँ पर नहीं होगा, बट स्टिल यहाँ पर जब बैंक के शेयर यहाँ पर हाई पे चल रहे हैं तो आप थोड़ा सा यहाँ पर इमेजिन करके देखिए कि SOUTH INDIAN BANK कितना अच्छा बैंक है, इसके बैलेंस शीट कितनी अच्छी है, और जब यहाँ पर सब चीज़ अच्छी नजर आती है तो मुझे यहाँ पर शेयर में केवल कंसोलिडेशन और थोड़ी सी गिरावट जरूर नजर आती है, बट जैसे ही शेयर भागना शुरू करेगा तो एक एक करके इसके TARGET अचीव होंगे, और जब TARGET अचीव होंगे तो पैसा भी आपका उसी तरीके से बनता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर याद रखिएगा, story will not end at the rate of if the stock will reach at thirty four rupees level, तो चौंतीस रुपए पहुंचेगा तो यहाँ पर स्टोरी खत्म नहीं होने वाली, इसके बाद स्टोरी पचास और सौ रुपए की तरफ भी बढ़ती हुई नजर आएगी। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इन नंबरों को नोट कर लीजिएगा। Thank you so much, God bless.